हेलो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, आज हम पढ़ रहे हैं हमारी वर्कशीट नंबर सिक्सटी हिंदी की ललगत। रिवीजन कर रहे हैं फिर से, हमारा इस बार थर्ड है वाक। आई सीधी राह से गई ना सीधी राह, सूक्ष्म सेतु पे खड़ी थी बीत गया दिन आ। जेब टटोली कोड़ी ना पाए, मांझी को दू क्या उतराए। इसका भावार्थ पढ़ते हैं। अपनी इन पंक्तियों में कवित्री कहती है, कवित्री ने मनुष्य द्वारा ईश्वर की प्राप्ति के लिए किए जाने वाले सभी प्रयासों को कड़ा प्रहार किया है। कहा है कवित्री ने इन पंक्तियों के माध्यम से वो कहना चाहती कि मुझे पश्चाताप हो रहा है कि मैं जीवन भर असत्य मार्ग पर चलते हुए ईश्वर को खोजती रही, अर्थात मैं भक्ति मार्ग को त्याग कर हठयोग का सहारा लेकर अपने और ईश्वर के बीच सेतु का निर्माण करना चाहती थी, परंतु मैं हमेशा अपने इस कार्य में असफल होती रही और धीरे धीरे मेरी उम्र घटती रही और मेरा जीवन जो है अब ख़त्म होने को है। अब जब अपने मैंने अपने जीवन का हिसाब किताब किया तो मुझे पता चला कि मैंने कोई भी अच्छा काम नहीं किया है, जिसे मैं मृत्यु के बाद ईश्वर को क्या दिखाऊँगी। मैंने तो अपना पूरा जीवन हठ योग में ही बिता दिया। यदि मेरे भगवान मेरे मांझी बनकर जब मेरे नाव को आगे उतर आएँगे तब मुझसे कुछ मांगे उतराई के रूप में कि मुझे कुछ दो, मेरे पुण्य कर्म मांगेगा तो मैं उन्हें क्या दूँगी, क्योंकि मैंने तो पुण्य कर्म कुछ किया ही नहीं है। इस बात का कवित्री को बेहद अफसोस है, क्योंकि बस एक समय, जो समय एक बार बीत जाता है वो दोबारा लौटे कभी नहीं आता। इसलिए कवित्री जो है बहुत ज़्यादा टेंशन में है कि उसने कुछ भी काम नहीं किया है, क्या किया जाए। चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब पहला क्वेश्चन है, जेब टटोली कोड़ी ना पाई, प्रस्तुत पंक्तियों का भाव स्पष्ट कीजिए। तो इसका आपका भाव है, भाव जब मैंने हिसाब किताब किया तो पाया कि मैंने अपना पूरा जीवन हठयोग में लगा दिया, कोई भी अच्छा काम नहीं किया। यदि मेरे जीवन का मांझी रूपी ईश्वर जब मुझसे पुण्य कर्म मांगेंगे तो मैं क्या दूंगी। ठीक है, ये इसका भाव है। कवित्री ने मांझी शब्द जो है किसके लिए प्रयोग किया है, तो ये भगवान के लिए प्रयोग किया है, तो मांझी भगवान के लिए। तीसरा है आपका, कवित्री इन पंक्तियों के माध्यम से क्या कहना चाहती है। जो पंक्तियां हैं उसके माध्यम से क्या कहना चाहती है, कवित्री कहना चाहती है कि मैंने पूरा जीवन ऐसे ही बिता दिया, कोई भी पुण्यकर्म नहीं किया है। जो समय बीत गया है वो लौट कर नहीं आएगा और मेरा भी समय अब धीरे धीरे क्या हो रहा है, खत्म हो रहा है। चौथा क्वेश्चन है, प्रस्तुत वाक्य में कवित्री ने किस रूप में अभिव्यक्ति की है, अपनी जो है अपनी बातें किस रूप में बताई है। तो इसमें प्रस्तुत पाठ में कवित्री ने नाव के यात्री के रूप में भी अपनी अभिव्यक्ति की है, जिसे भगवान मांझी बनकर खींच रहे हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा चैप्टर कंप्लीट, ये वीडियो कंप्लीट होता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आए, उसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। आप भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.